Hey guys, welcome to muskaan's kitchen. आज मैं बनाने जा रही हूँ mutton masala की बहुत ही स्पेशल रेसिपी जो खाने में बहुत ही ज़्यादा tasty है और बहुत ही ज़्यादा अच्छी लगेगी आपको। तो फिर चलिए स्टार्ट करते हैं। इसके लिए सबसे पहले हमने खड़े मसाले यूज़ किए हैं। खड़े मसाले आप लोग का सबसे मैंडेटरी है कि आप जीरा, धनिया और काली मिर्च, लौंग, बड़ी इलायची, छोटी इलायची, तेज़पत्ता, ये तो होना ही चाहिए। इसके अलावा अगर आपको ऑप्शनल है ये सारे मसाले, अगर आपको मिल जाए तो बहुत ही अच्छा है, अदरवाइज़ ना मिले तो कोई बात नहीं। इसमें मैंने थोड़ा सा पोस्ते का दाना यूज़ किया, आप देख रहे होंगे छोटी सी कटोरी में मैंने रखा हुआ है। तो आप मसाले आप अपनी चॉइस के कुछ भी ले सकते हैं। उसको हमें नॉर्म एकदम ड्राई रोस्ट करना है। सारे मसालों को मैंने एक साथ ऐड कर दिया है। अब उसको लो टू मीडियम फ्लेम पे हमें रोस्ट करना है जब तक कि इसमें एक अच्छी सी अरोमा ना निकल के आ जाए। तो यहाँ पे तेज़पत्ता मुझे थोड़ा सा ऐसे मिक्स करने में प्रॉब्लम हो रही थी, तो मैंने ऐसे सीज़र से इसको कट कर दिया है। बहुत ही ज़्यादा अच्छा आइडिया, आप लोग भी ट्राई कर सकते हैं। तो इसको फिर मिक्सर ग्राइंडर में ऐसे ग्राइंड करना बड़ा इजी हो जाएगा। तो ये देखिए जो मसाले का कलर है ना वो धीरे धीरे चेंज होना स्टार्ट हो गया है और खुशबू भी बहुत ही ज़्यादा अच्छी आ रही है। तो बस हमारे मसाले रेडी हैं। अब उसको हम ठंडा कर लेंगे पूरी तरह से और ग्राइंडर में इसका एक बहुत अच्छा सा पाउडर फॉर्म में इसको बना लेंगे और इसे हमें स्टोर करके रख देना है। आप लोग सोच रहे होंगे क्या ये सारे मसाले यूज़ करेंगे, तो बिल्कुल भी नहीं। इसमें से मैं सिर्फ टू एंड हाफ स्पून यूज़ करूँगी, बाकी मैं ऐसे स्टोर करके रख दूँगी, जैसे कि नेक्स्ट टाइम मुझे कभी बनाना हो तो फिर ये पूरा प्रोसेस मुझे ना करना पड़े। तो आप भी ऐसा कर सकते हैं। तो बस इसमें से मैं सिर्फ दो से ढाई चम्मच, ये देखिए एक चम्मच भर के और दूसरा चम्मच, उसके बाद आधा चम्मच, और उसके साथ ही मैंने यहाँ पे एम डी एच का meat masala यूज़ किया। आप कोई भी ब्रांड का meat masala यूज़ कर सकते हैं। ये लगभग मैंने एक से डेढ़ चम्मच लिया है और इसको हमें लगभग एक गिलास पानी में ऐसे भिगो के कम से कम आधे घंटे के लिए रखना है। तो ये प्रिपरेशन हमारी मसाले की हो गई। अब इसे साइड में रख दीजिए। उसके बाद मैंने यहाँ पे प्याज और जो ginger garlic का पूरा है ये मैं रेडी कर लेती हूँ। तो यहाँ मैंने ginger garlic का पेस्ट बना लिया है मिक्सर ग्राइंडर में, इसको अच्छे से पीस लिया है। तो देखिए ये पेस्ट हमारा रेडी है। अब मैंने अनियन को भी चॉप करके रख लिया है लंबा लंबा। आप चॉपर में भी चॉप कर सकते हैं जैसा आपका मन हो। फिर मैंने कुकर लिया है, कुकर में मैंने हींग डाला है। इसमें कोई खड़े मसाले नहीं डालने क्योंकि खड़े मसाले ऑलरेडी हमने पीस के रख लिए हैं। और साथ ही में मैंने यहाँ पे जो छः से सात जो प्याज चॉप करी थी वो डाल देना है। तो बस अब इसे धीरे धीरे हमें भुनना है लो टू मीडियम फ्लेम पे। तो ये देखिए कितना अच्छा इसमें कलर धीरे धीरे आना स्टार्ट हो गया है। तो बस इसकी अच्छे से बुनाई करेंगे और इस स्टेज पे इसमें ginger garlic का पेस्ट जो मैंने बनाया था ना वो पूरा मैंने इसमें ऐड कर दिया है। ये देखिए तो बस ginger garlic का पेस्ट को हमें अनियन के साथ अच्छे से भूनना है, जब तक कि इसका जो कच्चापन है ना वो ना ख़त्म हो जाए। तो ये देखिए, बहुत ही अच्छा सा पेस्ट आप लोग को दिख रहा होगा। तो बस इसमें मैंने ginger garlic के साथ मैं ग्रीन चिली ऐड करना भूल गई थी तो मैंने इसे बाद में ग्राइंड करके इसमें डाल दिया है। ग्रीन चिली आप ऑप्शनल है, आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डाल सकते हैं। अगर आपको ज़्यादा तीखा पसंद है तो अपने हिसाब से आप ग्रीन चिली का जो क्वांटिटी है वो बढ़ा सकते हैं। और इसको धीरे धीरे ऐसे बीच बीच में स्टर करते रहे, नहीं तो ये चिपकने लग जाएगा। तो बस अब हमारा मसाला जो रेडी है, जो हमने ये आधे घंटे पहले भिगो के रखा था ना, उसको इसमें एज इट इज़ डाल देंगे। और फिर उसको अच्छे से मिक्स करना है। धीरे धीरे अच्छे से इसको लो टू मीडियम फ्लेम पे मिक्स करेंगे और इसको धीरे धीरे कुक होने देंगे। इसमें जो पूरा प्रोसेस होता है ना, बहुत ही ज़्यादा स्लो होता है, क्योंकि इससे हमें जो mutton है ना, हम ओपन कुकिंग करेंगे, हम इसमें कोई भी सीटी नहीं लगानी है। आप चाहें तो अगर आपको जल्दी है तो आप सीटी लगा के भी बना सकते हैं, अदरवाइज़ आप इसको ऐसे ओपन भी बना सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने लगभग एक किलो mutton लिया है, mutton को मैंने अच्छे से वॉश कर लिया था। अब हमारा मसाला जो रेडी है उसमें हम mutton को एज इट इज़ डाल देंगे। तो ये देखिए, पूरा का पूरा mutton मैंने इसमें ऐड कर दिया है। बस इसको स्पैचुला की हेल्प से इसको अच्छे से मिक्स करना है। तो इस इस टाइम पे मैंने अपना जो गैस का फ्लेम है ना वो एकदम हाई कर दिया था। तो ये देखिए कितने अच्छे से mutton जो है मिक्स हो गया है। तो बस जैसे ही mutton ऐड करेंगे वैसे हम इसमें सॉल्ट अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डाल देंगे। मैंने यहाँ लगभग दो से ढाई चम्मच नमक यूज़ किया है और एक चम्मच मैंने रेड चिली पाउडर भी यूज़ किया है क्योंकि मुझे थोड़ा तीखा पसंद है, तो इसीलिए। तो बस इसको अच्छे से मिक्स करेंगे और मिक्स करके इसको नॉर्मली हमें ढक के कुक करना है। इसमें हमें इसको सीटी नहीं लगानी, कुछ नहीं करना, बस इसे ऐसे ही कुकर का ढक्कन ऊपर से ऐसे ढक देंगे और गैस की फ्लेम को एकदम लो कर देंगे। और फिर ये देखिए थोड़ी देर बाद 10 मिनट बाद मैंने इसे चेक किया तो देखिए कितना पानी छोड़ दिया mutton ने। तो इसको बीच बीच में स्टर ज़रूर करते रहे अपने हिसाब से। आपको जब लगे कि हाँ अब स्टर करना चाहिए तो इसे बीच बीच में स्टर भी करते रहें। तो ये देखिए फिर इसको ढक देना है। फिर देखिए 10-15 मिनट बाद इसका जो ये टेक्सचर है कितना ज़्यादा इसने पानी छोड़ा है। तो इसको अच्छे से मिक्स करेंगे और फिर इसको ढक के हमें कुक करना है। और देखिए ये आधे घंटे बाद इसका स्टेटस देखिए ऐसा हो जाएगा कुछ। आपको साइड में ऑयल भी दिखने लगेगा, आपको मतलब ऐसा लगेगा जैसे mutton हमारा काफ़ी हद तक कुक हो गया है। तो बस अब इसमें हमें एक से डेढ़ से डेढ़ जो कप है पानी डालना है। पानी इसमें बहुत ज़्यादा ऐड मत करिएगा क्योंकि इसका खुद का जो ग्रेवी होती है ना ड्राई ड्राई सी, वो बहुत ही ज़्यादा अच्छी लगती है मटन मसाले की। तो इसमें मैंने थोड़ा सा पानी ऐड किया है और फिर उसको ढक के मैंने कुक होने दिया है। अब पाँच मिनट बाद देखिए कितना अच्छा इसका टेक्सचर आया ना। अब हम एक पीस को ज़रा चेक कर लेते हैं कि कितनी कुकिंग हो गई है। तो यहाँ देखिए, यहाँ लगभग सेवेंटी परसेंट तक मटन हमारा कुक हो गया है। तो इसे फिर से ढक के हमें कुक करना है। तो यहाँ पे मैंने लगभग दस पंद्रह मिनट और ज़्यादा इसको ढक के कुक किया। ये थोड़ा लंबा प्रोसेस हो जाता है क्योंकि मटन जो है ना ओपन में कुक करने में बहुत टाइम लगता है। लेकिन मैंने सोचा एक बार mutton masala मैं ऐसे ट्राई करती हूँ तो सच में बता रही हूँ, मैंने ऐसे ट्राई किया, इतना ज़्यादा अमेजिंग बना है ना कि आप लोग एक बार ट्राई करो। एक से डेढ़ घंटा लगेगा बनाने में, बट रिज़ल्ट बहुत ही ज़्यादा अमेजिंग आएगा। तो आप लोग ये घर में ज़रूर ट्राई करना और मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना कि ये कैसा बना था। और अगर आप मेरे चैनल पर नए हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर देना, मेरी वीडियोस को शेयर कर देना और लाइक कर देना। Bye bye.